अभी बनाते हैं वेज सैलेड तो उसके लिए नींबू, खीरा, पनीर, एप्पल और एक प्याज। तो प्याज को काट लेते हैं छोटा छोटा जब तक होता है, जब तक होते हैं छोले गर्म। छोले का सूप है वैसे बेसिकली, पर मैं इसमें से छोले निकाल लूँगा, वो मैं सैलेड में डाल लूँगा, वेज सैलेड में। बाकी जो सूप का सूप बचेगा वो सुबह पियेंगे। फ़िलहाल इसमें से चने निकालेंगे। जब तक ये गर्म होता है तब तक हम सब्जियों को काट लेते हैं छोटा छोटा। तो प्याज को छोटा छोटा काटना है, खीरे को, एप्पल को, पनीर को एंड नींबू आपका ऑप्शनली अगर आप सैलेड में डालना चाहते हो, अदरवाइज़ नहीं डाल सकते। सो, अगर मैं चने को बॉयल की बात करूँ तो चने जब आप उबालते हो तो उसमें आप काली मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर एंड नमक वो डालिए, बाकी कुछ नहीं डालना इसमें आपको एक्स्ट्रा। सो, काली मिर्च का जो टेस्ट है वो चने के साथ काफ़ी अच्छा आता है। सो, फ़िलहाल अभी खीरा काटना है, खीरा हम बारीक बारीक काटेंगे, मतलब ज़्यादा बारीक भी नहीं, जितना आप मतलब आपको लगे कि हाँ इतना मतलब ठीक है साइज़ उतना काटिए, ठीक है। कोई रॉकेट साइंस इसमें है नहीं। तो आधा सेब, ठीक है, अभी काटते हैं। और चना सूप आप जिम के आधे घंटे बाद, सॉरी चना सैलेड जो है वो आप जिम के आधे घंटे बाद ले सकते हो, जब आप जिम लगा के आते हो, वर्कआउट लगाते लगा के आते हो, या फिर आप दोपहर में भी इसको ले सकते हो। पर अगर अगर आप अभी के टाइम की बात की जाए तो अभी साढ़े चार हो रहा है, तो मैं जिम लगा के अभी आ चुका हूँ। सो मुझे लग रही है भूख, तो मैं बना रहा हूँ वेज सैलेड, ठीक है जी। और अगर बात की जाए अगर वेज सैलेड में क्या क्या डालना होता है, तो वेज सैलेड में सिर्फ एक नमक डलता है आपका, और या फिर काला नमक भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर घर में जो सफ़ेद नमक पड़ा होता है उसको भी यूज़ करते हैं। उसके बाद उसमें नींबू डालिए और उसको अच्छी तरह मिक्स करने के बाद उसको आप खा सकते हैं, ठीक है जी। तो अभी जो छोले हैं वो हो चुके हैं गर्म, तो छोले का जो सूप है वो पियेंगे हम मॉर्निंग में। फ़िलहाल अभी हम बना लेते हैं वेज चना वेज चना सैलेड। चना सैलेड भी बोल सकते हैं या वेज मिक्स सैलेड भी बोल सकते हैं, ठीक है जी। सो अभी मैं ज़्यादा बातें नहीं करता हुआ जल्दी से दिखाता हूँ आपको। पनीर जो है वो मैंने काट लिया है छोटा छोटा। पनीर मैं अगर आपको पनीर के रेट की बात बताऊँ तो मैं तीस का पनीर लेके आता हूँ, तो वो हो जाता है मतलब मेरे पूरे दिन के लिए पनीर तीस रुपये का। तो ज़्यादा महंगा मैं कुछ डाइट में लेता नहीं हूँ, ठीक है। तो इसमें आप वेज सैलेड में बनाना भी यूज़ कर सकते हैं या फिर ब्रोकली यूज़ कर सकते हैं, आलू बॉयल किए हुए वो भी यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल अभी मेरे पास इतना ही सामान पड़ा था तो मैंने वही डाला, ठीक है जी। तो अभी डालते हैं चने को, चना जो है वो हो चुका है गर्म, चने को डालते हैं। पूरा पूरा जो है वो वेज सैलेड हो चुका है तैयार। बस इसमें कोई ज़्यादा आपको सॉसेस वगैरह ऐड नहीं करनी है। मैं तो सॉसेस वगैरह जो है मैंने छोड़, अभी मैंने छोड़ दिए हैं, पहले मैं भी यूज़ करता था बट अभी मैंने छोड़ दिए हैं। तो अभी आपको मैं नज़दीक से दिखाता हूँ। तो सैलेड जो है वो कुछ इस तरह से आपका तैयार हो जाएगा बन के, ठीक है जी। सब छोटा छोटा काट लिया। तो अभी इसमें डालते हैं जी चने। अभी हम इसमें चने डाल देते हैं, ब्लैक चने जो बॉईल किए हुए मैंने। बाकी आ, जो सूप बचा है वो हम मॉर्निंग में पियेंगे, बढ़िया एकदम बना के डाइट के साथ। सो फ़िलहाल जितने भी चने हैं वो मैंने निकाल लिए हैं। आप सब्ज़ी भी बना सकते हैं इनकी। वैसे मैंने आज सैलेड बनाने का सोचा था तो मैंने सैलेड बनाया। छोले के साथ आप कुछ भी बना सकते हैं, सब्ज़ी बना सकते हैं, वेज सैलेड बना सकते हैं, सूप बना सकते हैं या फिर राइस बना सकते हैं। सो ठीक है जी, तो अभी इसमें डालते हैं चाट मसाला जो कि एक जूस में पड़ता है। हल्का सा इसको अगर है घर में तो डाल सकते हैं ऑप्शनली में, अगर नहीं है तो आप वाइट जो नमक होता है उसको भी डाल सकते हैं वेज सैलेड में। ठीक है जी, उसके बाद हम इसमें निचोड़ेंगे नींबू, उसके बाद हो करेंगे अच्छी तरह से मिक्सअप और फिर कर देंगे इसको तैयार। तो अभी काली मिर्च भी थोड़ी सी मैंने सोचा क्यों ना ऐड कर ली जाए। अभी सर्दियाँ आ रही हैं तो काली मिर्च का भी सेवन जो है वो ज़रूरी होता है। सर्दी ज़ुकाम जो है वो इससे लगता नहीं है। ठीक है, और बाकी नींबू आपको अगर अच्छा लगता है सैलेड में तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो इसको अच्छी तरह से मिक्सअप करने के बाद इसको खा लीजिएगा। तो मेरा जो है वो वेज सैलेड हो चुका है तैयार। अभी इसको लपेटते हैं, उसके बाद करते हैं थोड़ी देर रेस्ट, फिर चलेंगे वॉलीबॉल खेलने। तो कुछ इस तरह से थी आज मेरी डाइट। जिम के बाद मैं अलग अलग तरह के सैलेड मैं बनाता रहता हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको भी मैं दिखा दूँ।
सैलेड जो है वो हो चुका है तैयार, बस अभी इसको हम मिक्सअप करेंगे। तो इसमें आप एक चीज़ और ऐड कर सकते हो, उबाल उबाइल किए हुए आलू। फ़िलहाल अभी मेरे पास यही है तो मैं यही बना के खाऊंगा सैलेड।
सैलेड हो चुका है तैयार, कुछ इस तरह से बन के आप देखिए काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है बना हुआ है सैलेड। तो अभी इसको लपेटते हैं जल्दी से, फिर करते हैं रेस्ट।